जाहिन दोस्तों तो दोस्तों हमको BSP ने इन्वाइट किया था उनका रेजिंग डिय में तो हमके थे उसका पार्टी में तो देख सकते हो जो बाबा आया था तो अच्छा स्पीज दे रहा था तो पूरा जबान सुन रहा था तो मैं रेकॉर्ड में था तो वीडियो पूरा देखिए अच्छा लगेगा इस पीज जो भी दिया है बहुत बढ़िया है आप लोग देखिएगा तो चलिए वीडियो पूरा देखिए और अच्छा लागे तो चैनल को फॉलो कर लिएगा जैहिन पिर श्ट्रेस भी आता फिर बहुत ज़्याद है एकाथ कोई साथ में रहने वाला और सैता नी कर दे तो फिर और भड़ भड़ा जाता सरी और कोई सच में अपने लिए हस रहा और दूर खड़ा तो यही लगता है यह हमारी उपर हस रहा है यह जो मन की गती है यह बड़ी खतरना की यह मन कई बार ऐसी चीजों को सब्त मान लेता है जो सब्त होती नहीं तो अश्ट्रेस मुक्ती का सरवत्तम उपाए या तो आप यहां बेसरत बहुत रहते हैं पर बारा घंटे की विड tonight करके आया आप पांच मिनट meditation करें ध्यान जरून नहीं आप अनमान जी का करो राम जी का करो आप जिनको मानती, अपने गुरू का ध्यान करो, अपने इश्ट का, आराध का, हमारे सरदार परंपरा से जो है, वो अपने गुरू गुरू ग्रंतर साहब का, जिनका भाव बने, पांच मिनट आप बिलेंक हो करके, एकदम बिलेंक, खाली, कुछ नहीं सोचना, केवल ध्यान करो अगर आप ओम का करो, प्रणव का, तो हमें लगता है, कि आप देखेंगे, दस से पंदरा दिन में आपके जीवन में, और आपकी बोड़ी में बहुत फर्क पड़ रहा, आपकी विचारों में बहुत फर्क पड़ रहा, कई बार सरी, जो आलस में, चिर्चिरापन में, द्यान, मेडिटेशन, पांच मिनट, बहुत एक घंटा ने, दो घंटा ने, पांच मिनट ध्यान, और ध्यान का मतलब आख बंद करना ने, ध्यान का मतलब हमारी मती जो कहती, आख खुले में ध्यान हो, बहतरीन ध्यान, आख खुली रहे, और अपने आपको हम, मैं कौन और आपका तुर नेड़े फिक्स हो गया है कि आप इस पुर्टवी पर राष्ट के लिए आए अब पूरे राष्ट की जिम्मे बारी आपके उपर है और आप मुस्कुराएंगे मेरे प्रिये जनों हमारे परिवार के सड़स्यों हमारा भारत मुस्कुराएंगा आप स्वस्त रहेंगे हमारा भारत स्वस्त रहेगा और आपका ब्रेंट देज चलेगा हमारा भारत आने बानी हर बला से बचेंगे हमारे भारत में जो स्वरक्षा विवस्ता आपके हाथ में पूरा देश आपके कारण चैनी से सो रहा है लेकन आपका मुस्कुराते हुए रहना बहुत जरूरी और हम लोग हमने तो प्रण दिया है कि हम अभी आपको बता भी रहे थे केंप में जहां बैठे चाय पी रहे थे हम प्राथना कर रहे थे कि एक बार हमारे साथ ऐसी घटना घटी तो हमारे जीवन में वो क्रांती हो हम अचानक से जाना था कहीं अचानक से जाना था एक महत्मा का आदिस लगा कि आप आओ अभी आ और यही कोई डेट दो साल पुलानी बात और अस तक ऐसा हुआ नहीं पर नहीं मिली टिकेट तो नहीं मिली पर एक ट्रेन आ रही थी जो दिल ली जा रही थी हम बैठ गये लेकिन बिचत्र बात हमने अपनी आखों से दे अधिकारी भी हमारे साथ में शुरक्षा के अधिकार किया हमने धन्यवादिया हमने सबको कहा आप लोग बैठो हमको केबल एक सीट बैठने की चाहिए किसी के भी साथ हम सेर करें लोग बोले नहीं नहीं कुछ लोग नीचे बैठ गए जोड़ी बैठे सब लेकिन तब तक हम जब बातरूम तरब गए जो हमारे भीतर क्रांती गटी वहाँ पर दो राष्ट की सिवा करने बाले बीए सेट की जबान बातरूम के पास अख़वार बिचा कर बैठी थे तब हमारे मन को बहुत पीरा होई कि यह देश कितना बिचित रहे एक कोई अभिनेता या कोई ब्यक्ति उस बोगी में बैठ जाता है तो बोगी खाल तक सहर नहीं थी उस दिन हमने प्रण लिया था कि जो भी होगा अमारे जीवन में हम कुछ ना कुछ अपने सब्दों से भारत की लोगों को मोटिवेट करेंगे और हम आप से प्रात्मा करना चाहेंगे आप सब से आप मुस्कुराओ मुस्कुराना ही जीवन अच्छा आप पुराना जमाना आपको याद होगा फोटो वाला केमरा चलता था आप आजकल तो सेल्फी चल गई यूँ टेडा करें जैसे लोकवा लग गया हो फोटो खेच पुराने जमाने में केमरा का जमाना होता था तो हमने केमरे के जमाने में एक अच्छी चीज बहुत आपजर्ब वाले आदमी है हमने आपजर्ब किया जब किसी की साधी होनी होती तो एक दिन पहले केमरा बालों को बताना पड़ता था देख भई साधी के लिए लड़की प्रद्वालों को प्रद्व बेजनी है कल टाइंप आ जाना दिन भर केमरे वाले का इंतिजार करते तीन-चार बार पाउडर लगाकर बालवाल ठीक करके लड़की को दोड़ा गोरा बतन जाना चाहिए केमरा वाले के भी उस दिनों में उन दिनों में बहुत साके पड़े थ जत्म हो गया तो उसके भी बहुत नकरे होगा करते थे उस जमाने में कैमरा रील वाला कैमरा फिर वो कहता था ठीक है खड़े हो जाई हम फिर तुरंट खड़े हो जाए फिर वो कितना भी अंपर्गवार हो अंग्रे जी का एक सब प्लीस इसमाइल अनपर्गवार हमारे ग प्लीस इसमाइल बोलता है थे थे जाई हो जब दो तीन दिन इंतिजार करते थे क्योंकि वो धुल कराती थे जब दो तीन दिन बाद फोटो आती थे अपनी फोटो देखकर हम लोग हसते थे विचार करिये एक सेकंड मुस्कुराने से जब चित्र अच्छा आ सकता है जीव प्लीस इसमाइल आ सकता है